हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola Edge 30 fusion Android mobile phone में आप phone ringtone setting को आप डिसेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑफ कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये phone ringtone setting जो है डिसेबल करने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे तो आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको ये साउंड का ऑप्शन मिलेगा। साउंड के इस ऑप्शन पर आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। अब आपको साउंड के इस पेज में नीचे की साइड आएंगे तो यहाँ पर आपको phone ringtone का ये ऑप्शन मिलेगा। phone ringtone पे सिलेक्ट करना है। अब आपको phone ringtone का ये पेज आपका आ जाएगा, ठीक है। इस पेज को आपको नीचे की साइड स्क्रॉल डाउन करना है इस तरीके से। तो सबसे ऊपर आपको ये नोन का ऑप्शन मिलेगा फर्स्ट, ठीक है। पहला ऑप्शन मिलेगा नोन का, इसे सिलेक्ट करना है। तो नोन के सर्कल पे आपका टिक मार्क लग जाएगा। अब आपको इसे नीचे की साइड इसे ओके का बटन प्रेस कर देना है, ठीक है। तो आप देख पाएंगे कि phone ringtone के नीचे नोन लिखा हुआ आ रहा है, यानी कि आपकी phone ringtone setting आपकी इस तरीके से डिसेबल हो जाती है, ठीक है। अब ये phone ringtone setting जो है डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी ये मैं आपको समझा देता हूँ। तो जब भी आपके मोबाइल फ़ोन पे कोई भी इनकमिंग कॉल आएगा तो आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो इनमें से कोई सी भी ringtone की साउंड क्रिएट नहीं करेगा, इनमें से कोई सी भी ringtone की साउंड नहीं करेगा, ठीक है। आपका मोबाइल फ़ोन जो है यानी इनकमिंग कॉल जो है एक नॉर्मल सी साउंड क्रिएट करेगा जो कि आपके मोबाइल फ़ोन के डिफ़ॉल्ट सिस्टम में सेट होती है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपने इसे डिसेबल कर दिया, ऑफ कर दिया तो ये कोई भी साउंड क्रिएट नहीं करेगा। साउंड करेगा लेकिन वो ringtone इनमें से कोई, इनमें से किसी की भी ringtone की साउंड नहीं करेगा, लेकिन आपके मोबाइल फ़ोन की डिफ़ॉल्ट सेटिंग में जो सेट होती है आपकी पहले से ट्यून, ठीक है, वो साउंड क्रिएट करेगा, ठीक है। आप इसे डिसेबल करके यूज़ करके देख सकते हैं। अब मैं आपको जो है इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका भी बता देता हूं। आपके मोबाइल फोन में आपको करना क्या है, सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग का ये ऑप्शन मिलेगा, सर्च सेटिंग पे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है phone ringtone, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है वो आपको यहाँ पे पूरा टाइप कर देना है इस तरीके से, तो आपको नीचे ये ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे सिलेक्ट करना है। इससे होगा क्या कि आपका मोबाइल फोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग में लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को हाईलाइट करेगा। तो ये एक शॉर्टकट तरीका है इस सेटिंग को ढूंढने का।